गाउं में रहने वाला एक नौजवान नलका पुरानी बुरी यादों को ना भोल पाने और एक ही चीज के बारे में बार बार सोचने की आदत से परिसान था अगर उसे कोई कुछ कह देता या फिर उसके साथ कुछ थोड़ा सा भी गलत हो जाता तो वो बस उसी एक घटना के बारे में पूरे दिन सोचता रहता वही बात उसके दिमाग में हर समय घूमती रहती फिर वो या तो अपने साथ हुई किसी बुरी घटना के लिए अपनी किसमत और भगमान को कोचता रहता या फिर अपने मन में उस इनसान से बदला लेने के ख्याली पुलाव बनाता रहता जिसने उसे कुछ कह दिया था या उसके साथ कुछ गलत किया था अपने इस ज़्यादा सोचने की आदत की वज़े से ना तो लोगों के साथ उसके अच्छे रिष्टे थे और ना ही वह किसी काम को अच्छे से कर पाता था वह हर समय तनाओ वह मानसी का सांती की स्थिती में रहता उसकी ऐसी हालत को देखकर उसके एक मित्र ने उसे सलाह दी कि यहाँ पास के ही एक बौधमट में एक जिन माश्टर रहते हैं तुम उनके पास जाओ वो तुम्हारी इस मानसी समस्या का कोई न कोई समाधान अवश्य बता देंगे वहनों जवान नड़का जिन माश्टर के पास जाता है और अपनी समस्या उन्हें बताता है कि कैसे वो एक घटना के बारे में बार बार सोचता रहता है और पुरानी बुरी बातों वो यादों को भूल नहीं पाता लड़के की समस्या सुनने के बाद जिन माश्टर वहां से उठकर मठ के अंदर चले जाते हैं जिन माश्टर का बिना कुछ उत्तर दिये यू उठकर चले जाना लड़के को कुछ अजीब सा लगता है लेकिन वो फिर भी वहीं बैठा रहता है थोड़ी देर बाद वह देखता है कि जिन माश्टर मिट्टी की गलास में पानी भर कर उसके तरफ चले आ रही है जिन माश्टर लड़के के पास आकर खड़े हो जाते हैं तो लड़का भी उनके सामने खड़ा हो जाता है जिन मास्टर लड़के से पूछते हैं बताओ, इस ग्लास का वजन कितना होगा लड़के ने कहा मैं एक दम सटीक तो नहीं बता सकता लेकिन इस ग्लास का वजन बहुत ही कम है अब जिन मास्टर ने गंभीर होकर कहा मेरा प्रस्चन यह है कि अगर मैं इस ग्लास को थोड़ी देर तक ऐसे ही पकड़ कर खड़ा रहूं तो क्या होगा दड़के ने कहा कुछ भी नहीं होगा जिन मास्टर ने फिर पूझा अगर मैं इस ग्लास को इसी तरह एक घंटे तक पकड़ कर रखूं तो क्या होगा आपके हाथ में दर्द होना सुरू हो जाएगा। लड़के ने कहा। जिन मास्टर ने फिर प्रश्न किया। अगर मैं इस ग्लाश को ठीक इसी तरह पूरे दिन पकड़ कर रखूं तब क्या होगा। आपके हाथ में बहुत भेंकर दर्द होना सुरू हो जाएगा आपका हाथ सुन भी हो सकता है आपके मास्पेसियों में भारी तनाव आ सकता है और यहां तक की आपके हाथ को लकवा भी मार सकता है दर्के ने गंभीर सब्दों में कहा जिन मास्टर ने कहा बहुत बढ़िया ल जिन माश्टर ने फिर प्रश्नी किया अब इस दर्द से छुटकारा पाने के लिए मैं क्या करूँ गलास को नीचे रख दीजिए लड़के ने कहा जिन माश्टर ने कहा बिलकुल सही और जीवन की परिसानिया भी कुछ इसी तरह होती है इन्हें कुछ देर तक अपने दिमा लड़के की तरफ इसारा करते हिवे कहा अपने जीवन की पिछली गलतियों और घटनाओं के बारे में सोचना जरूरी है लेकिन उससे भी ज़्यादा जरूरी है उनसे सीख कर आगे बढ़ना अगर तुम एक ही बात को पकड़ कर बैठे रहते हो तो ठीक उस गलास के तरह ये भी तुम्हारे जीवन में दर्द बैदा कर देगा अगर तुम आज अपने अतीत को लेकर बैठे रहते हो तो ये आज भी तुम्हारे हांसे निकल जाएगा और फिर तुम भविश्य में इसके लिए पश्चाताप करोगे तुम अपने अतीत के लिए जैसा इंसान बनन करो और अपने आज के कर्मों पर ध्यान दो क्योंकि चिंता बैक्ति को इसकी चिता दख ले जाती है ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर लो मिलते हैं नेक्स वीडियो में